हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं PiFi Learning. अभी तक हमने som में basics, simple stress, simple strain, thermal stress and strain energy पढ़ चुके हैं। अभी जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो Pure Bending या फिर bending stresses in beam. Pure bending की डेफिनेशन हम पहले डिस्कस कर चुके हैं बेसिक्स में, फिर से एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि Pure Bending कैसे होती है। देखो, जब दो इक्वल एंड अपोजिट कपल्स, एक ये लग रहा है और एक ये लग रहा है, वो लग रहे हो, और जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है ये हमने शो कर रखा है बीम का, या आप ये कह सकते हो कि ये इस टाइप से ये बीम है, ये बीम है और इसमें एक कपल ये लग रहा है और दूसरा ये लग रहा है। इस कपल के ऑपोजिट है, आप चेक कर सकते हो ऊपर की डायरेक्शन में इस इधर फोर्स है तो ऑपोजिट डायरेक्शन में इसके ऑपोजिट फोर्स है। तो इस टाइप से इक्वल एंड अपोजिट दो कपल लग रहे हैं, दो कपल लग रहे हैं और कहां पे लग रहे हैं, जो दो कपल है वो उसका प्लेन है। कपल का प्लेन कौन सा होगा, ये वाला। कपल का प्लेन लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा है, कपल का प्लेन इस लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा है। या ये कह सकते हो कि जो कपल का प्लेन है ये वाला है कपल का प्लेन, कपल का प्लेन आपके फेस के या क्रॉस सेक्शन के क्या है, परपेंडिकुलर है, फेस के या क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर है। या ये कह सकते हो कि कपल जो है वो एक सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट लग रहा है, अबाउट का मतलब उसके अबाउट इसको घुमाने की कोशिश कर रहा है, और वो सेंट्रोइडल एक्सिस क्या है, in the plane of cross section, plane of cross section में है। देखो प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन में आपको दिख रहे होंगे दो यहां पर होंगे, ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है। प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन में आपके दो सेंट्रोइडल एक्सिस आएंगे, एक ये वाला और एक ये वाला। इसको हमने एक्स एक्स लिखा था, इसको वाई वाई लिखा था। तो ये जो एक्सिस है ये इस टाइप से एक्सिस ऐसे होगा, ये एक्सिस ऐसे होगा, इस एक्सिस के अबाउट इसको घुमाने की कोशिश कर रहा है, यानी कि इस एक्सिस के अबाउट ये लग रहे हैं आपके दोनों कपल। तो इस टाइप से हमने Pure Bending की डेफिनेशन देखी थी, तो ये Pure Bending की डेफिनेशन होगी। अब इस कपल की वजह से, इस कपल की वजह से देखो ये इस एक्सिस के अबाउट इस डायरेक्शन में ऐसे घुमाने की कोशिश करेगा, तो ये वाला हम कह सकते हैं कि ये ऐसे इस डायरेक्शन में मूवमेंट लगेगा और इस मूवमेंट की वैल्यू होगी P, जो फोर्स की वैल्यू होती है वो into distance, distance between these two forces P into A. और ये वाला जो कपल है ये भी इसको क्या करेगा, इसके इस डायरेक्शन में इसको घुमाने की कोशिश करेगा, बट अपोजिट डायरेक्शन में। तो इस टाइप से ये वाला कपल इसको यहां से घुमाने की कोशिश करेगा, यहां पर एक मोमेंट लगेगा और इसकी वैल्यू भी P इंटू ए ही आएगी, ये कह सकते हो आप। अब ये जो दो मोमेंट लगेंगे, इस टाइप से जो मोमेंट लगेंगे इसको बेंड करने की कोशिश करेंगे। तो ये तो बिफोर bending हो गया, और bending के बाद इसकी शेप जो बनेगी वो कुछ इस टाइप से बनेगी, इसकी शेप आपकी कुछ इस टाइप से बन जाएगी।
ये शेप बनेगी। ओके, इस शेप में खास बात क्या है, ये शेप बनने के बाद ये शेप बनेगी। अब इस शेप में जो आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस था, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस भी बेंड होगा, कुछ इस टाइप से होगा लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, ये इस टाइप से बेंड होगा। तो जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है और उसके पैरेलल इस डायरेक्शन में, इसके पैरेलल जो होंगे, जितने फाइबर होंगे इस टाइप से जो फाइबर होंगे, उनकी length before and after bending same रहेगी। क्या रहेगी? Length before and after bending. इस एक्सिस की लेंथ, जो एक्सिस बनेगा लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, इस एक्सिस की length before and after bending same रहेगी। अब ये लेंथ सेम रहेगी तो ऊपर वाले जो इसके ऊपर वाले फाइबर है उनकी लेंथ क्या होगी, डिक्रीज हो जाएगी। ये ये कह सकते हो कि इसके जो ऊपर फाइबर है इस कंडीशन में, सिर्फ इस कंडीशन में ऐसे जब लग रहा है, देखो अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा होगा, अगर मोमेंट इस टाइप से लग रहा होता, मोमेंट अगर इस टाइप से लग रहा होता तो क्या होता, शेप इसकी ये वाली बनती, इस टाइप से इसकी शेप बनती। तो इस कंडीशन में क्या होगा, नीचे वाले फाइबर कंप्रेशन में होंगे। इस कंडीशन में क्या हो रहा है, इस लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से जो ऊपर के फाइबर है वो आपके कंप्रेशन में होंगे और नीचे के फाइबर जो होंगे उनकी लेंथ क्या होगी, इंक्रीज होगी। bending की वजह से उनकी लेंथ इंक्रीज होगी, तो इंक्रीज होगी तो वो जो फाइबर होंगे इस लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से नीचे वाले जितने भी फाइबर होंगे वो सारे के सारे किसमें होंगे, टेंशन में होंगे। नीचे वाले टेंशन में होंगे, ऊपर वाले कंप्रेशन में होंगे। तो bending में यही होता है, ऊपर वाले फाइबर जैसे यहां पर इस डायरेक्शन में मोमेंट लग रहा है तो एक साइड के फाइबर आपके कंप्रेशन में होंगे और एक साइड के फाइबर आपके किस में होंगे, टेंशन में होंगे। तो यही होता है bending में। अब यहां पर, यहां पर ये जो एक्सिस है, मैंने बताया था इस, इस एक्सिस की जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है, इसकी length before and after bending same रहेगी, before and after bending same रहेगी। और सिर्फ एक ही फाइबर नहीं होगा, बहुत सारे फाइबर होंगे। और वो किस प्लेन में होंगे, वो होंगे इस टाइप से। इस डायग्राम में हम चेक कर लेते हैं। इस डायग्राम में अगर आप बनाओगे तो ये सपोज करो आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस वाला पॉइंट है और इस टाइप से ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस यहां से और यहां से पास करेगा आपका, ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है। ये कौन सा एक्सिस है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस। लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल ये वाले जो फाइबर्स होंगे आपके, सारे के सारे फाइबर क्या होंगे आपके, न्यूट्रल फाइबर होंगे। इनको क्या बोलेंगे, न्यूट्रल फाइबर। जिस फाइबर की length before and after bending same रहे, जिस फाइबर की length before and after bending same रहे उनको क्या कहेंगे हम? न्यूट्रल फाइबर कहेंगे। उनको हम क्या कहेंगे? न्यूट्रल फाइबर। तो ये जितने भी फाइबर होंगे इस प्लेन में, इस प्लेन में जितने भी फाइबर होंगे यहाँ पे जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा है, जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा है, उस प्लेन में जितने भी फाइबर होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे? न्यूट्रल फाइबर होंगे। तो न्यूट्रल फाइबर का मतलब क्या हुआ? जिसकी length before and after bending same रहे, जिसकी length before and after bending same रहे उसको कहेंगे हम न्यूट्रल फाइबर। अब ये सारे न्यूट्रल फाइबर हो गए। अब न्यूट्रल लेयर, न्यूट्रल लेयर जिसमें, जिस लेयर में, जिस लेयर में सारे के सारे न्यूट्रल फाइबर होंगे, जिस लेयर में सारे के सारे न्यूट्रल फाइबर होंगे उसको क्या कहेंगे? न्यूट्रल लेयर। उसको क्या कहेंगे? न्यूट्रल लेयर। अब ये लेयर बनेगी, क्या बनेगा? एक प्लेन बनेगा या लेयर कह सकते हो, लेयर बनेगी। इस लेयर में जितने फाइबर हैं वो सारे कौन से हैं? न्यूट्रल फाइबर है। तो इस, इस लेयर को कहेंगे हम न्यूट्रल लेयर, इसको कहेंगे न्यूट्रल लेयर। और ये एक प्लेन बनेगा और जो प्लेन होगा वो longitudinal axis, longitudinal axis plus एक एक्सिस और होगा। एक एक्सिस कौन सा? जिस एक्सिस के अबाउट आपका मूवमेंट लग रहा है, जिस एक्सिस के अबाउट मूवमेंट लग रहा है वो एक्सिस और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस मिला के दो प्लेन कब बनेगा? दो एक्सिस को मिलाएंगे तभी प्लेन बनेगा। एक ये वाला एक्सिस और एक ये वाला एक्सिस जिसके अबाउट आपका क्या लग रहा है? मोमेंट लग रहा है। तो ये दोनों एक्सिस मिला के, ये दोनों एक्सिस मिला के क्या होगा? एक प्लेन बनेगा। ऐसे जो प्लेन बनेगा इस टाइम पे यहां पर इस कंडीशन में कौन सा प्लेन बनेगा? हॉरिजॉन्टल प्लेन बनेगा जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा होगा। हॉरिजॉन्टल प्लेन बनेगा इस कंडीशन में, सिर्फ इस कंडीशन में हॉरिजॉन्टल प्लेन होगा जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास कर रहा होगा। उस प्लेन में जितने भी फाइबर होंगे सारे न्यूट्रल फाइबर होंगे और उस लेयर को क्या कहेंगे हम? न्यूट्रल लेयर कहेंगे। तो न्यूट्रल लेयर और न्यूट्रल फाइबर का कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं न्यूट्रल एक्सिस की। न्यूट्रल एक्सिस की, न्यूट्रल एक्सिस क्या होता है? न्यूट्रल लेयर और plane of cross section, plane of cross section के बीच में जो इंटरसेक्शन होगा उसको कहेंगे हम न्यूट्रल एक्सिस। न्यूट्रल एक्सिस कैसे देखो, अब ये इस टाइप से मैंने आपको बताया हॉरिजॉन्टल जो बनेगी इस टाइप से इसके बीच में से पास करती हुई लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से पास करती हुई क्या बनेगी आपकी? न्यूट्रल लेयर बनेगी इस टाइप से। ये न्यूट्रल लेयर होगी, इस टाइप से न्यूट्रल लेयर जाएगी आपकी यहां से, इसके बीच में से ये न्यूट्रल लेयर होगी। और ये प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन है। ये क्या है? Plane of cross section. Plane of cross section से, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन और इसका इंटरसेक्शन होगा। इंटरसेक्शन कौन सा होगा? ये वाला एक्सिस। ये वाला एक्सिस क्या होगा? न्यूट्रल एक्सिस, या ये कह सकते हो इस कंडीशन में एक्स एक्स एक्सिस जो है वो कौन सा होगा आपका? न्यूट्रल एक्सिस होगा। यहां पे, यहां से, यहां से कह सकते हो इस जगह से इस जगह से सेंट्रोइड से जो पास करेगा, ये वाला एक्सिस जो होगा वो क्या होगा, आपका न्यूट्रल एक्सिस। यहाँ पे बना सकते हो आप, यहाँ पे भी बना के चेक कर सकते हो। ये वाला जो एक्सिस होगा दिस इज न्यूट्रल एक्सिस, ये जो एक्सिस होगा दिस इज न्यूट्रल एक्सिस। या ये कह सकते हो कि जिस एक्सिस के अबाउट, जिस एक्सिस के अबाउट आपका मोमेंट लगेगा वही आपका न्यूट्रल एक्सिस आएगा। जिस एक्सिस के अबाउट मोमेंट लगेगा वही क्या आएगा, न्यूट्रल एक्सिस आएगा। या इसकी सही डेफिनेशन ये है कि न्यूट्रल लेयर और प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन के बीच में जो इंटरसेक्शन होगा, प्लेन ऑफ क्रॉस सेक्शन ऐसे है, न्यूट्रल लेयर आपकी ऐसे है, तो इन दोनों के बीच में जो इंटरसेक्शन होगा, इंटरसेक्शन कैसे होगा, एक लाइन बनेगी, दो प्लेन के बीच में इंटरसेक्शन हमेशा एक लाइन बनती है, तो एक लाइन बनेगी, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन क्या होगी आपकी, न्यूट्रल एक्सिस होगी। और न्यूट्रल एक्सिस इस कंडीशन में एक्स एक्स एक्सिस ही होगा। अगर हम इसका डायग्राम बनाएं, कौन सा, क्रॉस सेक्शन का, क्रॉस सेक्शन का डायग्राम बनाएंगे, इस टाइप से बनेगा। तो इस क्रॉस सेक्शन के डायग्राम में दो एक्सिस आएंगे, एक एक्स एक्स एक्सिस और एक यहां पर बनेगा आपका वाई वाई एक्सिस। तो जो एक्स एक्स एक्सिस होगा वही आपका इस कंडीशन में न्यूट्रल एक्सिस होगा, क्योंकि एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट ही मूवमेंट लग रहा है। अब ये जो मूवमेंट लग रहा है, देखो ये एक्स एक्स एक्सिस, इसके अबाउट मूवमेंट लग रहा है। अब मैंने आपको बताया था कि मूवमेंट इस डायरेक्शन में ऐसे भी तो लग सकता है, इस डायरेक्शन में ऐसे ऐसे भी तो इसको बेंड कर सकते हो आप, ऐसे इस टाइप से, इस टाइप से अगर आप इसको बेंड करोगे, इस टाइप से बेंड करोगे तो उस टाइम पे जो मूवमेंट लगेगा यहां पर इस डायरेक्शन में ऐसे और यहां पर इस डायरेक्शन में ऐसे, जो मूवमेंट लगेगा तो किसके अबाउट लगेगा, वाई वाई एक्सिस के, इस वर्टिकल एक्सिस के अबाउट मूवमेंट लगेगा। और वर्टिकल एक्सिस कौन सा है, वाई वाई एक्सिस। और वाई वाई एक्सिस के अबाउट जब मूवमेंट लगेगा इस डायरेक्शन में तो उस टाइम पे न्यूट्रल एक्सिस आपका वाई वाई एक्सिस ही होगा। न्यूट्रल एक्सिस कौन सा होगा, वाई वाई एक्सिस होगा। ठीक है, तो ये हमने कुछ थोड़ा सा कंसेप्ट देखा किस किस के बारे में, न्यूट्रल लेयर के बारे में, न्यूट्रल फाइबर के बारे में और न्यूट्रल एक्सिस के बारे में। तो ये चीजें तो होगी हमारी बेसिक। अब हम इसका एनालिसिस करेंगे कि इससे आपकी bending equation कैसे आएगी। देखो bending equation ड्राइव करने का मेन मकसद हमारा ये नहीं है कि वो आपकी एग्जाम में पूछी जाएगी। देखो bending equation जो है वो कन्वेंशनल में पूछी जा सकती है, bending equation को ड्राइव करना, बट ऑब्जेक्टिव में ऐसा कुछ नहीं आता है। बट bending equation जो आप पढ़ते हो, M by I is equal to sigma B by Y equal to E by R, ये bending equation आप पढ़ते हो तो आपको ये नहीं पता कि इस bending equation में कौन सी चीज क्या होती है ढंग से, तो आपको सब चीजों का अच्छे से पता लग जाएगा कि कौन सी वैल्यू जो है, ई क्या है, वाई क्या है, आर क्या है, सब कुछ पता चल जाएगा। bending equation को हम ड्राइव करेंगे अच्छे से। तो चलिए bending equation को ड्राइव करने करते हैं।
अब हम देखते हैं bending equation को कैसे ड्राइव किया जाता है। देखिए bending equation को ड्राइव करने से पहले क्या करेंगे हम, हम ये बीम हमारा मान लेंगे। ये बीम है, ये मोमेंट लग रहा है और ये जेड जेड एक्सिस जो है वो क्या है आपका लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस। हम इसमें एक एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं। एलिमेंट कौन सा है, A B C D E F. एक एलिमेंट कंसीडर कर लिया हमने। ये एलिमेंट आपका बिफोर bending है। क्या है ये, बिफोर bending है। और हमने एक जी एच एक एलिमेंट और कंसीडर कर लिया है, जी एच लेयर एक कंसीडर कर ली है, या फाइबर कह सकते हो, जो इस न्यूट्रल लेयर से वाई डिस्टेंस पे है। न्यूट्रल फाइबर से कितने दूर है, वाई डिस्टेंस पे है। वाई डिस्टेंस पे एक जी एच एक फाइबर हमने कंसीडर कर लिया है, उस पे हम एनालिसिस करेंगे, उससे हम bending equation हमारी ड्राइव करेंगे। तो सबसे पहले बिफोर bending पॉइंट कौन कौन से हैं, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, ये डी पॉइंट है, ये ई पॉइंट है, ये एफ पॉइंट है और ये जी पॉइंट है और ये एच पॉइंट है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया, ये हमने क्या कर लिया, ये मान लिया, ये एक एलिमेंट ले लिया और ये सारे पॉइंट क्या है, बिफोर bending है। अब बेंड होने के बाद आपको पता है बेंड होने के बाद क्या बनेगी, इसकी शेप इस टाइप से बनेगी, क्योंकि मोमेंट आपका इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो शेप कैसे बनेगी, इस टाइप से बनेगी। तो इस टाइप से बनेगी तो इस एलिमेंट में भी कुछ ऐसा ही होगा, इस एलिमेंट में भी कुछ ऐसा ही होगा। तो बेंड होने के बाद क्या होगा, देखो बेंड होने के बाद ये जो है ये इस टाइप से आपके पॉइंट्स चेंज हो जाएंगे। ये है आफ्टर bending. सपोज कर लेते हैं हमारे पॉइंट जो है इस टाइप से चेंज हो गए। देखो ए पॉइंट यहां पे आ गया, ये कौन सा पॉइंट आ गया आपका ए, ये पॉइंट बी, ये पॉइंट जी डैश, ये ए डैश लिख लेते हैं इसको, आफ्टर bending वाले को डैश लगा देते हैं, जी डैश ये वाला पॉइंट, एच डैश ये वाला पॉइंट, सी डैश ये वाला पॉइंट, डी डैश ये वाला पॉइंट, ई डैश ये वाला पॉइंट, एफ डैश। और जो होगा bending होने के बाद क्या होगा आपका, इस टाइप से जो शेप होगी वो कैसे बनेगी, इस टाइप से। मान लो हर एक फाइबर आपका इस टाइप से बेंड हो जाएगा। ये वाला फाइबर ऐसे आएगा, ये वाला फाइबर आपका ऐसे आएगा, ये वाला फाइबर आपका इस टाइप से आएगा, ये वाला फाइबर आपका इस टाइप से आएगा। तो इस टाइप से आपकी bending होगी। तो ये आपका bending के बाद, यानी कि A dash, B dash, C dash, D dash, E dash, F dash, G dash और एच डैश, ये कब है, after bending, this is after ये सारे पॉइंट्स आपके बेंड होने के बाद है। अब हमें जो है वो जी एच जो फाइबर था उसमें स्ट्रेन निकालना है। हमें क्या करना है, जी एच फाइबर में स्ट्रेन निकालना है। तो हमें लिखेंगे strain in G H fibre. G H fibre में हमें स्ट्रेन निकालना है। तो स्ट्रेन निकालने के लिए क्या, क्या होगा, देखो स्ट्रेन कैसे आएगा, epsilon in G H is equal to कैसे निकलेगा, change in length by original length, और चेंज इन लेंथ क्या आएगी, फाइनल लेंथ माइनस, देखो क्या आएगा, final length minus original length divide by original length. तो जी एच फाइबर की फाइनल लेंथ क्या हो गई, जी डैश एच डैश। क्या हो गई, G dash H dash. Final length हुई आपके पास G dash H dash. G H fibre क्या होगा, बेंड होने के बाद जी डैश एच डैश हो गया, तो फाइनल लेंथ क्या हो गई, G dash H dash. G dash H dash ये हो गया। और ओरिजिनल लेंथ कितनी थी, जी एच। ओरिजिनल लेंथ कितनी थी, जी एच माइनस पहले लेंथ थी G H divide by original length है ये जी एच। ये हुआ स्ट्रेन। अब इस स्ट्रेन को ढंग से निकालने की कोशिश करते हैं। देखो अगर हम इसको, जो ये C dash G dash A dash है, इसको अगर हम आगे एक्सटेंड करते हैं, अगर हम इसको आगे एक्सटेंड करते हैं, चलो इसको थोड़ा सा आगे एक्सटेंड कर लेते हैं इस टाइप से, और इसको भी आगे एक्सटेंड कर लेते हैं, तो ये एक पॉइंट पे टच करेंगे। ये क्या करेंगे, एक पॉइंट पे टच करेंगे। एक पॉइंट पे टच करेंगे तो इस पॉइंट का डिस्टेंस जो न्यूट्रल फाइबर से, यहां से ये वाला जो ऐसे बन रहा है ना सी डैश डी डैश, यहां से इसको बोलते हैं हम R. This is radius of curvature of neutral fibre, radius of curvature of neutral fibre. अब इसका मतलब क्या है वो समझ लेते हैं। देखो न्यूट्रल फाइबर बेंड होने के बाद ऐसा हो गया है, न्यूट्रल फाइबर बेंड होने के बाद ऐसा हो गया है। तो अगर इसको डॉटेड लाइन से हम एक्सटेंड कर दें, अगर हम इसको एक्सटेंड करते तो क्या होता, ये एक सर्कल बनता इस टाइप से। क्या बनता, एक सर्कल बनता जिसका सेंटर यहां पे होता और जिसकी रेडियस क्या होती, आर रेडियस होती। क्या होती, आर रेडियस। बट इस सर्कल में से सिर्फ इतना पार्ट हमारा कटा हुआ है, यहां पे सिर्फ इतना ही पार्ट हमारे पास है। तो कोई भी कर्व हो, कोई भी कर्व हो, जैसे ये एक कर्व है, ये कर्व है यहां से लेके यहां तक, तो इस कर्व का, ये कर्व क्या है, एक सर्कल का पार्ट है, एक सर्कल का कटा हुआ पार्ट है। तो अगर ये कंप्लीट सर्कल होता तो उसकी जो रेडियस होती, उसकी जो रेडियस होती, इस कर्व की भी वही रेडियस होगी। इस कर्व की क्या बोलेंगे उसको, radius of curvature, radius of curve, radius of curve या रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, इस कर्व को अगर हम पूरा बनाते तो क्या बनता, ये एक सर्कल बनता, और इस सर्कल की जो रेडियस होगी वही रेडियस होगी इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो यहां पर ये ओ पॉइंट है, तो इस जगह पे भी जो हमारे पास ये जाके मिली है जहां पर इसको ओ लिखेंगे। तो O is the, sorry R is the, R का हमारे पास क्या है, R is the radius of curvature of neutral fibre. Neutral fibre की रेडियस ऑफ कर्वेचर आएगी। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर आएगी और यहां पर हम जो ये एंगल बनेगा इसको मान लेते हैं थीटा। ये एंगल कौन सा बन रहा है आपके पास, थीटा। तो इस टाइप से इस रेडियस ऑफ कर्वेचर का जो यहां पर एंगल बन रहा है वो थीटा एंगल बन रहा है। तो थीटा एंगल बन रहा है तो आप इसको C D, C dash D dash को आप आर इंटू थीटा लिख सकते हो। इस कर्व की जो लेंथ होती है, ये वाली length, this is equal to R into theta. ये हमारा कंसेप्ट काम, आ, काम में आएगा इस इक्वेशन में। अब देखो कैसे आएगा। एप्सिलॉन जो जी एच आया है आपके पास, इसको यहीं पर लिख लेते हैं। एप्सिलॉन जी एच को, यानी कि strain in G H fibre. देखो जी डैश एच डैश, जो जी डैश एच डैश है उसको तो यही रहने दो, इसको रहने दो जी डैश एच डैश ही। जी एच, देखो ये जी एच जो है, जी एच सी डी के इक्वल है। जी एच किसके इक्वल है, G H is equal to C D, और सी डी और C dash D dash equal है, क्योंकि न्यूट्रल फाइबर की length before and after bending same होती है। न्यूट्रल फाइबर की length before and after bending क्या होती है, सेम होती है। तो जो सी डी है और जो सी डैश डी डैश है is equal to C dash D dash, दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। अगर इक्वल होंगे तो जी एच की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम, सी डी। जी एच की जगह पे क्या लिख सकते हैं, सी डी, और नीचे भी सी डी। नीचे भी क्या लिख सकते हैं, नीचे भी जी एच है, जी एच की जगह पे क्या लिख सकते हैं, सी डी। और सी, सी डी या सी डैश डी डैश, इसको सी डैश डी डैश लिख देते हैं, C dash D dash, C dash D dash, इस ये क्या है, ये एक आर्क है, आर्क कह सकते हो, या इसकी आर्क की इसकी लेंथ क्या होगी, इसकी लेंथ क्या होगी, आर थीटा के इक्वल। इसकी लेंथ क्या होगी, आर थीटा के इक्वल। तो सी डैश डी डैश की जगह डायरेक्टली आर थीटा लिख सकते हैं। बट जो G dash H dash H dash है, ये भी तो एक आर्क है, ये भी तो क्या है, एक आर्क है। और इस आर्क, इस आर्क की रेडियस क्या होगी, देखो अगर इसको हम आगे एक्सटेंड करें ऐसे ऐसे, तो इसका डिस्टेंस जो होगा वो क्या होगा, देखो ये डिस्टेंस यहां से लेके यहां तक आर है और ये डिस्टेंस कितना, वाई। तो आर आर यहां तक हो गया, आर माइनस वाई क्या होगी, ये वाली, ये क्या होगी, आर माइनस वाई। तो यानी कि, यानी कि आप कह सकते हो जी डैश एच डैश की वैल्यू क्या होगी, आर माइनस वाई इसकी रेडियस हो गई, इसकी क्या होगी radius, G dash H dash वाली आर की रेडियस कितनी हो गई, R minus Y into theta कर देंगे, रेडियस इंटू थीटा कर देंगे तो आर्क की लेंथ आ जाएगी। तो आर्क की length G dash H dash की क्या जगह क्या लिखेंगे, R minus Y into theta, R minus Y into theta. और सी डैश डी डैश की जगह क्या लिखेंगे, आर थीटा, क्योंकि सी डैश डी डैश क्या है, ये इसकी रेडियस है और इसकी ये एंगल थीटा है, आर्क की लेंथ कितनी होगी, आर इंटू थीटा, तो minus R theta divide by R theta. बस इसको सोल्व कर लो, आपका स्ट्रेन आ जाएगा। तो स्ट्रेन की value epsilon in G H fibre कितना आया, इसको ओपन कर लो, क्या हुआ आर, या ये कह सकते हो, चलो ऐसे लिख लो, R theta, R theta minus Y theta minus Y theta minus R theta divide by R theta. तो ये वाला आर थीटा इस आर थीटा से कैंसिल हो गया, आपके पास आया minus Y theta divide by R theta, और थीटा से थीटा कैंसिल, यानी कि माइनस वाई बाय आर। ये वैल्यू क्या आई, माइनस वाई बाय आर। अब ये value minus Y by R आई है, अगर नीचे की तरफ लेते, नीचे के फाइबर क्या है, टेंशन में है, नीचे के फाइबर की लेंथ इंक्रीज हो गई है, तो वो क्या आता, वो प्लस में आता। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं जनरल करके, एप्सिलॉन, सिर्फ एप्सिलॉन, स्ट्रेन लिख लेते हैं, जीएच फाइबर नहीं लिखते। स्ट्रेन क्या आएगा, plus minus Y by R, plus minus Y by R. अब आर तो है radius of curvature of neutral fibre, R क्या है, radius of curvature of neutral fibre, और वाई क्या है, distance from neutral fibre. Neutral fibre से डिस्टेंस जो होगा, जिस जगह पे आप स्ट्रेन निकाल रहे हो उस जगह का डिस्टेंस वाई की वैल्यू वो होगी आपकी ये वाई वैल्यू। तो यानी कि जिस वाई पे डिपेंड कर रहा है, आर तो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, न्यूट्रल लेयर जो होगी, न्यूट्रल फाइबर का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा वो कांस्टेंट होगा, वो तो चेंज होगा नहीं। तो आप लिख सकते हो epsilon is directly proportional to Y. और जैसे देखो न्यूट्रल लेयर ये है, न्यूट्रल लेयर ये, अगर इस वाई को डिक्रीज करते जाओ, डिक्रीज करते जाओ, डिक्रीज करते जाओ, और यहां पर आने के बाद क्या हो जाएगा, वाई की वैल्यू जीरो। सीडी फाइबर पे वाई की वैल्यू जीरो हो जाएगी, और वाई की वैल्यू अगर जीरो हो गई तो वहां पे स्ट्रेन कितना आया, जीरो आया। स्ट्रेन जीरो आने का मतलब वहां पर क्या है, वो उस फाइबर की length before and after bending same है।
तो epsilon is directly proportional to Y. जैसे जैसे वाई बढ़ता जाएगा स्ट्रेन की value increase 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 होती जाएगी। यानी कि इस पॉइंट से ये पहला फाइबर आएगा, इसमें स्ट्रेन कम होगा, दूसरे वाले में उससे ज्यादा होगा, उससे नेक्स्ट फाइबर में उससे ज्यादा होगा, उससे नेक्स्ट फाइबर में उससे ज्यादा होगा, उससे नेक्स्ट फाइबर में उससे ज्यादा होगा, और मैक्सिमम कहां होगा? इस पॉइंट पे। इस पॉइंट पे आपका मैक्सिमम स्ट्रेन आएगा जब वाई की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। वाई की वैल्यू जब मैक्सिमम हो जाएगी तो स्ट्रेन भी मैक्सिमम आएगा। तो ये तो हुआ स्ट्रेन का कंसेप्ट, ये आपको समझ में आ गया होगा स्ट्रेन का। अब स्ट्रेस के बारे में भी बात कर लेते हैं। देखो स्ट्रेस की सिग्मा बी, कौन सा? Bending stress. Bending stress को लिखेंगे तो ऐसे ही लिखेंगे ना, ई इंटू एप्सिलॉन। भाई stress, Young's modulus into strain करते हैं तो स्ट्रेस आता है, तो सिग्मा बी की वैल्यू आपके पास आएगी। देखो क्या है ये, E into E into plus minus Y by R. तो सिग्मा बी की वैल्यू आपके पास आई, sigma B is equal to plus minus E Y by R. अब यहां से भी आप देख सकते हो कि सिग्मा बी भी, सिग्मा बी भी bending स्ट्रेस भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वाई के, bending स्ट्रेस भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वाई के। तो वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू जीरो होगी तो bending स्ट्रेस की वैल्यू जीरो होगी, यानी कि इस फाइबर में, न्यूट्रल फाइबर में कोई भी स्ट्रेस नहीं आएगा, कोई भी bending स्ट्रेस नहीं आएगा। अब, अब bending स्ट्रेस की वैल्यू जैसे जैसे y की वैल्यू इंक्रीज होगी वैसे वैसे bending स्ट्रेस की वैल्यू होगी, इंक्रीज होगी, और जब y की वैल्यू मैक्सिमम होगी यानी कि एक्सट्रीम फाइबर पे y की वैल्यू जब मैक्सिमम होगी तो सिग्मा b की वैल्यू भी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। Y की वैल्यू जहां मैक्सिमम होगी वहां सिग्मा b की वैल्यू भी मैक्सिमम होगी। तो इस इक्वेशन को हम थोड़ा सा और चेंज कर लेते हैं। थोड़ा सा और चेंज कैसे, sigma b is equal to क्या आया है, E Y by R, plus minus को भूल जाओ। अब तो आपको पता चल गया कि प्लस का मतलब है जब जहां पर टेंशन में होंगे फाइबर वहां पर प्लस लेंगे और जहां कंप्रेशन में होंगे वहां माइनस लेंगे। तो सिग्मा बी और इसको ई, आ, वाई को इधर ले आओ, sigma B by Y is equal to E by R. क्या आपको नहीं लग रहा है कि ये bending equation का हाफ पार्ट है? This is the half part of bending equation. इसको इक्वेशन नंबर वन लिख लेते हैं। ये क्या है, bending equation का हाफ पार्ट है, इसको इक्वेशन नंबर वन लिख लेते हैं। लेकिन इससे पहले, इससे पहले हम बेंडिंग स्ट्रेस की वैल्यू, बेंडिंग स्ट्रेस और बेंडिंग स्ट्रेन का वेरिएशन चेक कर लेते हैं कि कैसे वेरी होगा आपका bending stress and bending strain, उसकी इंटेंसिटी को हम ड्रॉ कर लेते हैं।
अब हम स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का वेरिएशन चेक कर लेते हैं। देखो पहले तो स्ट्रेन की वैल्यू आपको पता है यहाँ पर स्ट्रेन की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि ये न्यूट्रल लेयर है और न्यूट्रल लेयर पे y की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, और y की वैल्यू जीरो होगी तो स्ट्रेन की वैल्यू भी जीरो होगी। जैसे जैसे ऊपर जाएंगे स्ट्रेन की value increase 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 होगी और ऐसे ही नीचे की तरफ भी ऑपोजिट डायरेक्शन में इंक्रीज होगी। तो स्ट्रेन का डिस्ट्रीब्यूशन आपका इस टाइप से आएगा। तो आप देख सकते हो जैसे जैसे y इंक्रीज होता जा रहा है वैसे वैसे आपकी स्ट्रेन की वैल्यू भी इंक्रीज हो रही है, और इस जगह पे, इस जगह पे स्ट्रेन की वैल्यू क्या आएगी, मैक्सिमम आएगी। यहाँ पर क्या आएगी, मैक्सिमम आएगी, और इस जगह पे भी स्ट्रेन की वैल्यू क्या आएगी, अगर ये सिमेट्रिकल है तो यहाँ पर ये वैल्यू मैक्सिमम आएगी। ये क्रॉस सेक्शन कौन सा लिया था हमने, रेक्टेंगुलर। रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन है तो सिमेट्रिक क्रॉस सेक्शन है। तो स्ट्रेन की वैल्यू यहाँ जीरो आएगी, यहाँ इंक्रीज, फिर इंक्रीज, फिर इंक्रीज, इंक्रीज, इंक्रीज होते हुए जाएगी, और ऐसे ही नीचे की तरफ में इंक्रीज, इंक्रीज, इंक्रीज और लास्ट में मैक्सिमम पे आएगी। ऐसे ही स्ट्रेस की वैल्यू भी सेम वाई पे डिपेंड करती है, सेम सेम टाइप में स्ट्रेस की वैल्यू आएगी। तो स्ट्रेस की वैल्यू भी क्या होगी इस टाइप से इंक्रीज, सॉरी ये यहाँ पे जैसे जैसे वाई डिक्रीज होगा ये डिक्रीज होगी, और जैसे जैसे वाई इंक्रीज होगा ये वैल्यू इंक्रीज करेगी। ये वैल्यू क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। तो इस जगह पे सिग्मा बी की वैल्यू क्या होगी, this is sigma B maximum, और यहां पर भी सिग्मा बी की वैल्यू क्या आएगी, मैक्सिमम। अब जब सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन होता है, सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन मतलब जैसे स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगुलर हो गया, क्रॉस सेक्शन मतलब इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा वो इस टाइप से होगा, रेक्टेंगुलर हो गया, या तो रेक्टेंगुलर हो या स्क्वायर हो या आई सेक्शन हो या सर्कुलर हो, तो ये सारे के सारे क्रॉस सेक्शन क्या होंगे आपके, सिमेट्रिकल होंगे, जेड जेड एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल होंगे। अगर सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन है तो सिग्मा बी की वैल्यू जो मैक्सिमम आएगी दोनों एक्सट्रीम जगह पे, दोनों एक्सट्रीम फाइबर पे सिग्मा बी की वैल्यू मैक्सिमम आएगी, दोनों जगह क्या आएगी, मैक्सिमम आएगी एंड इक्वल एंड अपोजिट आएगी। इक्वल एंड अपोजिट कैसे, ये नेगेटिव आएगा और ये क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। ऐसे ही स्ट्रेन भी ये नेगेटिव और ये क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। इस कंडीशन में जब आपका बीम इस टाइप से बेंड हो रहा है, जब आपका बीम कैसे बेंड हो रहा है, इस टाइप से आपका बीम जो है इस टाइप से अगर आपका बेंड हो रहा है तब, या ये कह सकते हो इस टाइप से आपका मोमेंट लगा हुआ है, ये मोमेंट आपका लगा हुआ है, ठीक है, इस कंडीशन में। लेकिन जब अनसिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन होगा, अनसिमेट्रिकल मतलब टी सेक्शन हो गया, जैसे एल सेक्शन हो गया, इस टाइप से, या और कोई सेक्शन होगा, इस टाइप से जो क्रॉस सेक्शन होंगे जो अनसिमेट्रिकल होंगे, उसमें एक्सट्रीम फाइबर्स पे दोनों साइड एक्सट्रीम फाइबर पे सिग्मा बी और एप्सिलॉन की वैल्यू ऑपोजिट तो आएंगी, ऑपोजिट आएंगी, यानी कि एक साइड में पॉजिटिव तो दूसरी साइड में क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, बट सेम नहीं होगी, बट सेम नहीं होगी। देखो सिग्मा बी की वैल्यू हमारे पास जो आई है, this is sigma B is equal to E Y by R, क्योंकि सिमेट्रिकल क्रॉस सेक्शन में ये वाई की वैल्यू ऊपर की डायरेक्शन में और नीचे की डायरेक्शन में सेम होगी। वाई मैक्सिमम की वैल्यू, वाई मैक्स की value for symmetrical, for symmetrical cross section, symmetrical cross section में y at top is equal to y at bottom, ये दोनों आपके सेम होंगे। टॉप फाइबर पे और बॉटम फाइबर पे आपकी y की वैल्यू सेम होगी, मैक्सिमम वैल्यू। तो यानी कि सिग्मा b की वैल्यू टॉप फाइबर पे और इक्वल टू होगी सिग्मा b की वैल्यू बॉटम फाइबर पे, तब इक्वल आएंगी और ऑपोजिट आएंगी। एक कंप्रेसिव होगा तो एक टेंसाइल होगा, बट अनसिमेट्रिकल होगा तो ये वैल्यू इक्वल नहीं आएंगी, बट ऑपोजिट तो जरूर आएंगी। एक साइड में पॉजिटिव आएगी और एक साइड में क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, क्योंकि उस टाइम पे न्यूट्रल फाइबर जो है वो एग्जैक्टली बीच में नहीं रहता, ऊपर या नीचे हो जाता है, ऊपर या नीचे हो जाता है। इस केस में न्यूट्रल फाइबर थोड़ा ऊपर आएगा और इस केस में थोड़ा न्यूट्रल फाइबर नीचे आएगा। तो ऊपर और नीचे अगर हो जाएगा तो वाई टॉप और वाई बॉटम इक्वल नहीं होंगे, और जब वाई की वैल्यू इक्वल नहीं होगी तो सिग्मा बी की वैल्यू भी इक्वल नहीं आएगी और एप्सिलॉन की वैल्यू भी इक्वल नहीं आएगी। बट हाँ, ऑपोजिट जरूर आएंगे। ऊपर की तरफ में अगर कंप्रेसिव है तो नीचे टेंसाइल होगा, या ऊपर टेंसाइल है तो नीचे कंप्रेसिव स्ट्रेस आपके प्रोड्यूस होंगे। तो इस टाइप से आपके स्ट्रेसेस की वैल्यू, स्ट्रेसेस की वैल्यू आएगी। तो ये आप, आपको लग रहा होगा जो चीजें हैं वो सब कुछ आपको नोट्स नहीं मिल रहे हैं, मैं आपको यहाँ पे सिर्फ समझा रहा हूँ। आपको नोट्स चाहिए तो आपको pdf फाइल में मिलेंगे, और वो pdf फाइल कहाँ मिलेगी आपको, pdf फाइल आपको मिलेगी हमारी ऐप पे। और ऐप आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, Google play store पे जाके PiFi Learning ऐप डाउनलोड कर सकते हो और वहां पे आपको सारे के सारे नोट्स मिल जाएंगे, pdf फाइल में मिलेंगे, प्रॉपर नोट्स आपको मिल जाएंगे। तो चलिए अब थोड़ी सी और बात करते हैं इसके बारे में। अब यहां पर जो ये बेंडिंग स्ट्रेस प्रोड्यूस हुआ है, देखो ये सिर्फ ऊपर वाले की बात करते हैं, ये जो बेंडिंग स्ट्रेस, अगर सारे स्ट्रेसेस को हम आपस में मिला दें, सारे स्ट्रेसेस को आपस में मिला दें तो एक फोर्स आएगा इस डायरेक्शन में, ऐसे एक एफ की वैल्यू आएगी। क्या आएगा, एक फोर्स आएगा। अगर सारे स्ट्रेसेस को मिला दे तो क्या आएगा, फोर्स आएगा। ऐसे ही नीचे वाले सारे स्ट्रेसेस को अगर मिला दे तो क्या आएगा, एक फोर्स यहां पर आएगा। तो ये एफ एफ दोनों, ये वाला एफ और ये एफ मिलके क्या बना रहे हैं, एक कपल बना रहे हैं। देखो ये वाला मोमेंट ऐसे था और इसकी वजह से मोमेंट क्या होगा इस डायरेक्शन में, इसके ऑपोजिट मोमेंट लगेगा।
जैसे सेम सेम टाइप में जैसे क्या होता है, आपने अगर आपने अगर टेंसाइल स्ट्रेस लगाया है, किसी बॉडी को ऐसे खींच रहे हो, तो उसके अंदर जो स्ट्रेस प्रोड्यूस होगा वो ऑपोजिट डायरेक्शन में प्रोड्यूस होता है। कैसे होता है? ऑपोजिट डायरेक्शन में प्रोड्यूस होता है और वो उसको खींचने से रोकता है। ऐसे ही जब आप इसको ऐसे बेंड करोगे तो इस बॉडी के अंदर क्या होगा, एक opposite couple opposite couple produce हो जाएगा जो इसकी bending को रोकने की कोशिश करेगा। आप ऐसे बेंड कर रहे हो और इसके अंदर जो है ऑपोजिट कपल लग रहे हैं, वो इसको बेंड होने से रोक रहे हैं। तो जो ये कपल बनेगा, ये जो कपल बनेगा, इसी को बोलते हैं रेजिस्टिंग कपल। इसको क्या बोलते हैं? Resisting bending couple. कौन बनाएगा? एफ एंड एफ मिलके क्या बनाएंगे? एफ एंड एफ मिलके आपके बनाएंगे, एफ एफ मिलके बनाएंगे रेजिस्टिंग bending कपल। तो एफ एंड एफ मिलके आपके रेजिस्टिंग bending कपल बनाएंगे और इसकी वजह से जो मोमेंट आएगा, एफ एंड एफ कपल की वजह से जो मोमेंट आएगा उसको बोलेंगे हम रेजिस्टिंग मोमेंट। क्या बोलेंगे? Resisting moment against the applied moment M. आपने जो एम मोमेंट अप्लाई किया है उसके अगेंस्ट में बॉडी एक रेजिस्टिंग मोमेंट डेवलप करेगी और उसकी वैल्यू उसके इक्वल ही होनी चाहिए। वो तो हम बाद में भी डिस्कस कर लेंगे कि इसकी वैल्यू इक्वल कब होगी और इक्वल कब नहीं होगी, वो चीजें बाद की कंडीशन है। जैसे आप क्या करते हो, फोर्स ऐसे लगाते हो, फोर्स ऐसे लगाते हो तो इसके अंदर जो स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है वो क्या होता है, इसके ऑपोजिट होता है, उसके ऑपोजिट होता है। और स्ट्रेस इनटू एरिया कर देते हो तो वो फोर्स के ही इक्वल आ जाता है, जो फोर्स आपने लगाया है, जो फोर्स आपने लगाया है उसी के इक्वल हो जाता है जो अंदर स्ट्रेस आपका प्रोड्यूस हो रहा है, उसकी वजह से जो फोर्स डेवलप हो रहा है, यानी कि रेजिस्टिंग फोर्स अप्लाइड फोर्स के इक्वल हो जाता है। ऐसे ही रेजिस्टिंग कपल जो आएगा, रेजिस्टिंग कपल, उसकी वजह से मोमेंट प्रोड्यूस होगा और उस मोमेंट को कहते हैं हम मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। उसको क्या कहते हैं? Moment of resistance. इस एम आर की वैल्यू हमें निकालनी है, इस एम आर की वैल्यू हमें निकालनी है। ये अगर एम आर की वैल्यू हमने निकाल ली तो सिंपली हमारा जो bending equation है वो कंप्लीट ड्राइव हो जाएगी। इस एम आर की वैल्यू अब कैसे निकालेंगे? देखो आपको ये तो पता चल गया कि फोर्स की डायरेक्शन ये होगी ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में ये होगी। फोर्स इंटू डिस्टेंस करते हैं तो मोमेंट आता है और इस मोमेंट की वैल्यू हमें निकालनी है। बट प्रॉब्लम ये है, देखो अगर स्ट्रेस की इंटेंसिटी कांस्टेंट होती, स्ट्रेस की इंटेंसिटी कांस्टेंट होती तो ये जो फोर्स लगता है स्ट्रेस की वजह से हम डायरेक्टली लिख लेते, क्योंकि स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया। तो फोर्स की वैल्यू क्या आ जाती, स्ट्रेस इनटू एरिया आ जाती। क्या आ जाती? स्ट्रेस इनटू एरिया आ जाती। बट यहां पे स्ट्रेस क्या है, वेरिएबल है। स्ट्रेस क्या है, वेरिएबल है, वेरी कर रहा है। अगर स्ट्रेस वेरी कर रहा है तो इसकी वैल्यू कैसे आएगी, इंटीग्रेट करके। इसकी वैल्यू कैसे आएगी, इंटीग्रेट, इंटीग्रेट करके, इंटीग्रेशन से इसकी वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी।
तो हम क्या करेंगे, इसका क्रॉस सेक्शन बना लेंगे। क्या बनाएंगे इसका, क्रॉस सेक्शन। तो क्रॉस सेक्शन बना लेते हैं इस टाइप से। ये क्रॉस सेक्शन आपने बना लिया। तो क्रॉस सेक्शन जब बनाया आपने तो आपको पता है ये वाला कौन सा एक्सिस है, न्यूट्रल एक्सिस बोल सकते हो आप इसको, न्यूट्रल एक्सिस या एक्स एक्स एक्सिस। ये जेड जेड एक्सिस हो गया, इसका जो क्रॉस सेक्शन बनेगा वो इस टाइप से ऐसे बनेगा, यहां पर आपका एक्स एक्स एक्सिस होगा और यहां पर क्या होगा, वाई वाई एक्सिस होगा। तो एक्स एक्स एक्सिस हो गया। अब इसी के लिए, इसी ये बीम क्या है आपका, इसकी थिकनेस भी है, वो थिकनेस आपकी यहां पे आपको दिखाई दे रही है। तो इसमें यहां पर देखो हर पॉइंट पे इस जगह पे इस डायरेक्शन में ऐसे स्ट्रेस है। अगर आप इसको देखे हो, यहां, यहां देखोगे तो यहां पर इस टाइप से स्ट्रेसेस हैं। बट मुझे ये बात बताओ कि इस, इस जगह पे, इस जगह पे क्या है, वाई की वैल्यू तो वही है, वाई की वैल्यू इस पॉइंट के लिए भी वही, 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 सबके लिए वाई की वैल्यू सेम है। तो इस जगह पे एक पर्टिकुलर लाइन पे, इस डायरेक्शन में देखो, इस डायरेक्शन में एक पर्टिकुलर लाइन पे जो स्ट्रेस की वैल्यू यहां होगी वही यहां होगी, वही यहां होगी, वही यहां होगी, सब जगह क्या होगी, स्ट्रेस की वैल्यू सेम होगी। और हम क्या करते हैं, एक स्ट्रिप मान लेते हैं, छोटी सी, छोटी सी क्या मान लेते हैं, एक स्ट्रिप मान लेते हैं। और इस स्ट्रिप का, इस स्ट्रिप की वजह से, इस स्ट्रिप की वजह से फोर्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। सपोज कर लेते हैं इस स्ट्रिप की वजह से एक फोर्स आ रहा है और उस फोर्स की वैल्यू है डी एफ। वो ऐसे आएगा इस डायरेक्शन में, इसके प्लेन, इस, इस जो प्लेन है ये वाला प्लेन, इसके परपेंडिकुलर आएगा। यानी कि आपने यहां पर जो क्रॉस सेक्शन था उसको ऐसे कर दिया है। क्या कर दिया आपने, यहां पर, यहां पर क्या था, एक क्रॉस सेक्शन था, एक क्रॉस सेक्शन जो होगा ऐसे होगा, उसको ऐसे कर लिया है। तो ऐसे कर लिया है तो क्या आएगा, फोर्स की वैल्यू अब इस प्लेन के परपेंडिकुलर होगी। और फोर्स आपको पहले, पहले तो क्या निकालना है, एम आर की वैल्यू निकालनी है। तो एम आर क्या होगा, force into distance, D F into Y. तो स्मॉल वैल्यू निकालेंगे पहले, डी एम आर की वैल्यू निकालेंगे due to this small area D A. इसको एरिया लिख लेते हैं डी ए, इस स्ट्रिप का एरिया मान लेते हैं डी ए, डी ए की वजह से। अब ये D F into Y force into distance आपका आ गया, क्या आ गया, मोमेंट आ गया। अब इस फोर्स की वैल्यू, इस डी एफ की वैल्यू देखो, अभी मैंने बताया था कि स्ट्रेस जो होता है फोर्स पर यूनिट एरिया होता है, तो फोर्स की वैल्यू क्या आएगी, सिग्मा इंटू एरिया। तो इस डी एफ की वैल्यू आप लिखोगे, डी एफ की वैल्यू क्या आएगी, सिग्मा बी इंटू डी ए। तो डी एफ की वैल्यू इस जगह पे सपोज करो सिग्मा बी है, इस जगह पे क्या है वैल्यू, सिग्मा बी है, इंटू डी ए करेंगे तो यहां पर क्या आएगा, sigma B into D A into Y, ये हो गया। और सिग्मा बी की वैल्यू यहां से, या जो इक्वेशन आई थी हमारी वहां से उठाएंगे, सिग्मा बी की वैल्यू क्या आएगी, ई वाई बाय आर। तो this is equal to sigma B की जगह क्या लिखेंगे, E Y by R into D A into Y.
अब ये y हो, y यहां पे भी है, यहां पे भी है, y की वैल्यू सेम आएगी क्योंकि इसी जगह पे तो हम मोमेंट निकाल रहे हैं और इसी जगह के क्या लेंगे, सिग्मा b लेंगे, और सिग्मा b लेंगे तो इस जगह पे डिस्टेंस कितना है, y ही है। Y डिस्टेंस लेके हम करेंगे। Y is variable, y fix नहीं है, y क्या है, वेरिएबल है। जैसे जैसे y की वैल्यू इंक्रीज होती है सिग्मा b की वैल्यू इंक्रीज होती है। तो इस dmr की वैल्यू आपके पास आई E into y square by R into D A. अब टोटल मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस निकालेंगे, टोटल मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस निकालेंगे एम आर की वैल्यू, तो वो क्या आएगी, इंटीग्रेशन ऑफ डी एम आर। क्या आएगी, एम आर की वैल्यू क्या आएगी, इंटीग्रेशन ऑफ डी एम आर। ये तो स्मॉल वैल्यू निकाली हमने, इस, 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 आ, इस स्ट्रिप के ऊपर ही निकाला, सिर्फ इस स्ट्रिप पे निकाला, तो टोटल एम आर की वैल्यू क्या आएगी, इसका इंटीग्रेशन। अब इसका इंटीग्रेशन करोगे तो इसका भी इंटीग्रेशन होगा, integration of E Y square by R into D A. अब आपको पता है कि ई की वैल्यू इस एक ही मटेरियल के लिए देख रहे हैं ना, मटेरियल आपने चेंज नहीं किया, इसी बीम के लिए देख रहे हैं, तो ई की वैल्यू तो कांस्टेंट है, और radius of curvature neutral fibre का वो भी आपका कांस्टेंट आएगा, तो जो वैल्यू कांस्टेंट है उसको बाहर निकाल लो, तो बाहर निकालोगे आप तो ई बाय आर बाहर आ जाएगा और अंदर बचा आपके पास y square into D A. अंदर क्या बचा आपके पास, y square into D A, ये एम आर की वैल्यू है। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं। अब इसमें क्या होगा, देखो एक वैल्यू आती है मोमेंट ऑफ इनर्शिया या मोमेंट ऑफ एरिया। अगर integration of y into D A होता है तो इसको बोलते हैं first moment of area, first moment of area. और अगर integration of y square into D A होता है, इसको बोलते हैं second moment of area. Second moment of area कह सकते हो या फिर इसको कह सकते हो area moment of inertia. Moment of inertia दो टाइप के होते हैं। आप सिंपली सिर्फ मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिख देते हो, लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये एरिया वाला है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया एरिया वाला, एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसको लिखते हैं। अगर यहां पर y square into D M होता तो वो क्या होता, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। वो क्या होता है, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जो आप थ्योरी ऑफ मशीन में जो व्हील वो पढ़ते हैं, फ्लाई व्हील पढ़ते हैं, और फ्लाई व्हील में जब मोमेंट लेते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, वो वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। वहां पर यहां पर डी ए नहीं होता, क्या होता है, डी एम। अगर y square into D M का इंटीग्रेशन लोगे तो वो आएगा मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। लेकिन ये क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, कौन सा, एरिया वाला। तो इसको आप सिंपली लिख लेते हैं आई, और ये किसके अबाउट आएगा, अबाउट न्यूट्रल एक्सिस, क्योंकि ये इसके अबाउट ही इसका मोमेंट ऑफ एरिया आएगा।
तो इसको आई एन ए हम लिख सकते हैं। तो यहां से सिंपली एम आर की वैल्यू क्या आई, M R is equal to E by R into I about neutral axis. ये आई आपके पास मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस की वैल्यू। ये वैल्यू क्या आई, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस की वैल्यू। अब इस एम आर की वैल्यू, एम आर आई को इधर ले आओ, आई को इधर ले आओ, तो आपके पास आया M R by I is equal to E by R. This is your equation number second. This is your equation number second. अब देखो इक्वेशन नंबर फर्स्ट में sigma B by Y E by R के इक्वल है और यहां भी ई बाय आर के इक्वल है, कौन, एम आर बाय आई। तो दोनों इक्वेशनों को क्या कर दो, कंबाइन कर दो, क्योंकि ई बाय आर की वैल्यू यहां से भी और यहां से भी इक्वल है। तो आप पूरी इक्वेशन को कंबाइन कर दोगे तो आपके पास इक्वेशन आएगी sigma B by Y is equal to E by R equal to M R by I. इसी को बोलते हैं bending equation और इसका नाम है यूलर बर्नौलीज bending equation. दो लोगों ने मिलकर डिजाइन की थी, यूलर ने और बर्नौली ने। बर्नौलीज थ्योरम आप उसमें भी पढ़ते हो फ्लूइड में। तो यूलर एंड बर्नौली दोनों ने मिला के ये इक्वेशन बनाई थी। इस इक्वेशन को बोलते हैं यूलर बर्नौलीज bending equation. तो ये आपकी bending equation ड्राइव हो गई। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका एनालिसिस देखेंगे, इस bending equation का एनालिसिस देखेंगे कि इसमें जो सारी वैल्यूज है उनको कैसे यूज किया जाता है, इस bending equation को कैसे यूज किया जाता है, और इस एम आर की वैल्यू भी डिस्कस करेंगे कि कैसे होती है। देखो एम आर की वैल्यू हम एम के इक्वल ले लेते हैं, वो किस कंडीशन में इक्वल आएगी और किस कंडीशन में इक्वल नहीं आएगी, ये भी आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो वो सब चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर में हमने ये bending equation ड्राइव कर ली है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank You So Much for watching.